नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी भाई बैनों का अपने आल इंडिया आंगनबाडी न्यूज चनल के आज सामके इस वीडियो में आप लोगों को बता दो कि आंगनबाडी केंदर अब सरकारी स्कूलों में दरसल सिफ्ट होने जा रहे हैं इस चीज को लेकर एक बड़िया खबर हमारे पास छपकर के आए देखते हैं कहां से खबर है और क्या पूरी बड़ी जानकार है वीडियो को फटा फट लाइक करें और वीडियो को अपने सेर भी कर देना आल इंडिया की जगे जगे से जो भी हम अन्यन राज्जों से खबरे देते हैं वो सभी को दिखाने का प्रयास हमारा इसलिए रहता है ताकि आगनबाडी थोड़ी जागरुक हो जाए उनको पता चले अन्यन राज्जों में आगनबाडियों को क्या मिल रहा है और क्या वहाँ पर हो रहा है तो वो बदलाव आपके वहाँ कब आ सकते हैं तो ऐ रहा है कैसी होनी चाहिए जहां पर आगनबाडी केंद्र सिप्ट किये जाएंगे इसके बारे में पूरी डिटेल से जानकारी देखेंगे आगनबाडी केंद्र स्थापना के लिए नियम क्या है तो पहले सबसे पहले हम नियमों को ही जान लेते हैं उसके बाद पूरी पर एक आंगनबाडी केंदर खूला जा सकता है तो यह एक यहाँ पर बड़ी ख़बर आ रहा है राजस्थान से साथी दूसरा लिखा है अधिवासी जन जाती चेतर में 300 से 800 की आबादी पर एक आंगनबाडी केंदर खूले जाने का प्रावधान है साथी आप लोगों को जादे एक और यहाँ पर देख सकते हो जन जाती बहुल ले गरामीर चेतरों में 150 से 300 की आबादी एवं सामानने गरामीर चेतर में 150 से 400 की आबादी पर मिनी आंगनबाडी केंदर खूलने का प्रावधान है तो यह नियमों को आपने जान लिया नए केंदर जो राजस्था यह केंदर बदला होगा आगनबाडी केंदर सरकारी स्कूलों में कैसे जाएंगे उस चीज को लेकर के जानकारी अब आप लोग गिध्यान से देखिए विभाग ने माना है कि यहाँ पर आप लोग नोटिस कर सकते हैं मैं थोड़ा इसको पॉइंटर को अपना छोटा कर र होगा कि इस थानांतरी जगे पर पर्याप्त भूमी भवन पानी की सुविधा गर्वती महिला और बच्चों की पहुच आसान रहे कहने का यह मतला बहुत सी आंगनबाडी की समस्या हमने देखिए उनका कहना है कि उनका केंदर जो आबादी है वहाँ से दो किलो मीटर दू कैसे तरह कर पाएंगे तो यहाँ पर पास में होना चाहिए अबादी के जहाँ पर जो हर कोई पहुच सके तो लिखा है आंगनबाडी कार करते हूं कि अधिकतम यात्रा दूरी सहर से पांच किलो मीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए तो यहाँ पर पांच किलो मीटर की दू में 1.5 km होना चाहिए तो यहाँ पर लिखा ये गया है कि 5 km जो आपके सहरी छेत्रे वहाँ पर 5 km की दूरी होनी चाहिए सहरों में केंदर की और साथ में जो है अधिकतम दूरी है यह यह नहीं कि इतना हो ही और यहाँ पर ग्रामीर छेत्रों में 3 km कम से कम हो अधिकतम मतलब ह 3 किलो मिटर या हो सके तो पास में ही हो जाए अगर 20 जगे है तो पास में ही बनना चाहिए साथ में ये भी है कि यदि आपके ग्रामीर वगएरा है या आदिवासी छेत्रे तो वहाँ पर देड़ किलो मीटर ही अधिक्तम दूरी हो तो वहाँ पर आप लोगों को खुद देखना है कि यहाँ पर कितनी दूरी में कितनी आसानी से मिल सकता है बहुत ही अच्छा रहेगा आवादी के पास ही यदि जगह वगारा मोहिया हो जाए पानी की सुविधा हो जाए तो जादा ही अच्छा रहेगा नहीं है तो उसका अंतजाम भी हमारे विभाग को सरकार को मिल करके करना चाहिए अब लिखा है आंगनबारी केंद्रों पर गर्वती महिला और बच्चों की पहुँच बनाने के लिए सभी जिले में केंद्र को रिलोकेट किया जाएगा आंगनबारी क स्कूलों में इस्थान अंतरी किया जाएगा तो यदि 500 मीटर के दायरे में आपका कोई सरकारी स्कूल है तो आपका आंगनबारी केंद्र उठकर के उस सरकारी स्कूल में जो है राजस्थान में पहुँच जाएगा पर उनका बदलाओ जल्दी देखने को बहुत ही जादा जो है मिल जाएगा तर्यार के लिए बहनों बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ आपको बता दे यहाँ पर सुननदा तिवारी बहन कुछ कहना चाहती है उनकी बात को हम रखना चाहेंगे आज के सामके इस वीडियो म पर उन्होंने काई बार हमें फोन भी किया लेकिन नियम काईदे एक जैसे हैं तो इस वज़े से माफी चाहूंगा सभी बहनों को क्योंकि फोन वगयरा कॉल से बाते नहीं हो सकती हर आंगन बाड़ी बहने बहुत जादा फोन करती है इस वज़े से जो नियम काईदे कानू उन्हें की वाट्सप से ही मैसेज करिये और चाहें वो कोई भी हो चाहें आगन बाड़ी वरकर बहनों या हमारे की यूनियन की भाई बहनों हर किसी के लिए हमारी जो है ये एक प्यार है वो बराबर है तो यहां पर आपको बजादे बहन का मैसेज है उसे मैं दिखाना चा से उनका कहना यहां पर चल लए ये 2017 से साथ उन्होंने लिखा है ऐसे क्योंकि हिंदी के साथ मुझे नहीं पता ये क्या लिखा हुआ है और यहां पर आपको बता दू उससे उठाई है लंबे समय से लंबित हमारी मान का प्रणाम अब मिल सका है इतने लंबे समय से जान प्रणाई है तो ऐसे में अब उनकी जाच हो रही है और भी जो अधिकारियों जो शाइन किये थे ना उनकी जाच हो रही है। दो महिने का पैसा कट गया था तब निदेशक महोदे कोई और थे और ऐसे में तब जब भी कुछ हुआ था ना तो उस समय घोटाले भी हुए थे आप लोगों को पता होगा तो उनी अधिकारियों की वज़े से जो घोटाले भी तब हुए और आंगनबारी का पैसा भी दो मह कमेटी में बनी थी उस पर भी हुए नेड़य को दरकिनार कर दिया गया आप लोगों को पता होगा जो कमेटी बनी थी क्रस आयुक्त की बैठक वगरा जो कमेटी बनाई गई थी जिसमें मुख्यमंत्री ने कहा था तीन महिने का समय चाई योगय अधितनाजी ने तो उस कम नहोदय ने हमें समिधान के प्रदत अधिकारों की गोर अवेलना की निदेशक के दोरा नोटिस दिये देने के दिन से ही आंगनबाडी बहनों को डराने धमकाने का काम भी सुरू हो गया था आप लोगों को पता होगा आल इंडिया ने हर चीज को दिखाया जो भी एसमा ल इस सरकार से ज़्यादा खफा है उनके अंदर ये रोस ग्यापत है शुरू कर दिया गया लेकिन आगे लिखाया लेकिन इसके बाजूत बहादूर बहनों ने सभी जनपदों में लगाता दो माह तक अंदोलन सफलता पो रोक चलाया था मुझे खेद है कि अंदोलन को दों सवर्य क्यादा खुगा है तो यहाँ पर आपको बताने आता बहनों आप ज़रा भी जो है धीरजनाक होएं अंदता जीवन हमारी भी वगरा लिखा हुआ है, हमारा अंतता जीत वगरा, सुरी, जीत हमारी ही होगी और हम बहने जो है अपनी एक जुटता में जो है भष्टतंत्र वगरा के खिलाब लड़ाई वगरा जो लड़ी जा रहे हैं उसमें जीतेंगे जरूर, सत्त की जीत सदय होती है हमारी बीजीत होगी जै भारत, जै हिन, आंगनबारी, सहिका बहनों और आपकी सुननदा तिवारी बहन उनका ये मैसज हमारे पास आया, मैंने सोचा आप लोगों तक पहुचा दूँ आल इंडिया के माद्यम से जो वो क्या कहना चाहती, अपनी बात को रगना चाहती, इसी कारण उन्हों ने हमें लगबग पांच तक फोन किये, लेकिन यहाँ पर नियम कायद एक जैसे होने के कारण, बात किसी से नहीं सोकती हम यही कहते हैं, आप सब जो है, एक जैसा नियम कायदा अपना है स्वास्त कर्मी से लेकर के दैनिक मजदूर तक 50 लाग का बीमा दिया जा रहा है, और यह जारखंड राची से बढ़िया खबर है, आप लोगों को बता दूँ, आप सब यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं, तो जारखंड की जो बहने, वहाँ पर यह सब चीजे हैं, लेकिन यह स्वास्त कर्मी जो है, उन लोगों को जारखंड सरकार भी उनने भी नहीं लिखा कि यहाँ पर आंगन बाड़ी को जो है, बीमा बगरा हम देंगे, बांकी COVID-19 से जुड़े इन्हें मिलेगा, बीमा का लाब, सरकारी स्वास्त सेवा प्रदाता, समधाइक स्वास्त कर्मी, स्थानी, सहरी निकाए, केंद्री स्पताल, केंद्री राजिक, केंसासित प्रदेश के स्वायत स्वास्ताल, तो जितने भी अस्पताल वाले हैं उनको, और जो आपके दैनिंग मजदूरी, और एड हाक आउट्सोर्सिंग जो कर्मी लगे हुए, एंबुलेंस वाले जो भी को इस समय रखा गया है तो यहाँ पर आपको बता दें यहाँ पर उनका कहना है लेकिन आंगनबारी का पर जिक्र नहीं है जिसके कारण हम यह नहीं के सकते कि आंगनबारी को जारकंड सरकार बीमे का लाप देगी तो मैं चाहता हूं जारकंड सरकार यदी बीमे में आंगनब कुछ देने वाली है फिराल के लिए मिलते हैं आपको अगले वीडियो में